हेलो वेलकम आप देख रहे हैं FCC4U आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि MS Paint क्या है और इसे कैसे यूज करते हैं MS Paint एक Basic Drawing Program है जो Windows के साथ ही रहता है आप इसे कैसे Open कर सकते हैं सबस्पहले Start बटन पर किलिक करेंगे और यहां All Program या All Apps पर किलिक करके Windows एसे Series पर किलिक करेंगे और यहां पर Paint लिखा हुआ है इस पर हम किलिक करेंगे यह इस तरह से खुल जाएगा आप इसे Search करके भी ला सकते हैं सबस्पहले उपर में यहां पर लिखा हुआ Untitle यह Title बाद कहलाता है यहां पर Untitle है अगर किसी के नाम से हम Save कर देंगे तो यहां पर इसका नाम आ जाएगा उसके बाद यहां पर Quick Access Toolbar है New, Append, Save यह सब आप यहां पर Aid कर सकते हैं Right Side में Close, Restore, Maximize और Minimize है यह सब आप पीछे सीख चुके हैं उसके बाद यहां पर File है File में New, Append, Save, Save Us, Print, Asap कर सकते हैं यहां से आप कोई भी Drawing बना कर Direct Desktop पर Save कर सकते हैं Properties आपको दिखाता है कि Image और गएरे के बारे में कि क्या Size है यहां से आप उसका Size और देख सकते हैं चली आगे देखते हैं Home Tab और View Tab है Home Tab पर किलिक करने पर आपका यहां पर Reven खुल जाता है जो अलग-अलग Group में बटा हुआ है सबसे पहले हम बात करते हैं Tools Group के बारे में यहां से हम सबसे First में Pencil को Select करते हैं और यहां Drag करते हैं तो यहां पर Pencil आपका आ रहा है तो यहां से हम Color भी Change कर सकते हैं यहां Color में जाएंगे और जो Color लेना है उसे हम Select करेंगे तो Drag करने पर वही Color आपको यहां पर दिखाएगा Pencil का आप यूज कर सकते हैं अच्छा सच्छा ड्रोइंग करने के लिए बना सकते हैं आप यहां से इसका यूज कर सकते हैं Pencil का Size बड़ा छोटा भी यहां से Size से कर सकते हैं जैसे आपको रखना है यहां पर इसका रख सकते हैं First Color में जो आपका Color रहेगा वही Color आपका यहां पर आएगा यह First Color जो कराता है For Ground Color और Second Color आपका Background करा हुआ पीछे का Color हुआ तो हम First Color लेके यहां पर कुछ भी ड्रोइंग करेंगे तो यहां पर वैसा ही Color आएगा जो Color हम Select किये हैं उसके बाद हैं यहां पर Fill Color आप Fill करके किसी भी शैप्ष या कोई ड्रोइंग के बीच में आप Fill Color Select करके वहां पर डाल सकते हैं Color को इस तरह से Eraser है यहां पर नीचे Eraser से आप इसको जो Direct किये हुए हैं उसे मिटा सकते हैं इसको आप यहां Size से भी बड़ा कर सकते हैं और बड़ा करना है तो आप अपने Keyboard से Ctrl Plus और Minus का यूज़ कर सकते हैं छोटा करने के लिए तो यहां से इसका हम Use कर सकते हैं उसके बाद यहां पर हम कोई भी Shepsh Drag कर लेते हैं Shepsh को Select करके आपको क्या करना है Left Button दबा कर इसे Drag करना है अपने Keyboard पर तो इस तरह से Shepsh आ जाएगा आप इसमें Fill Color अगर अभी कर सकते हैं यहां Fill Color लेंगे और Color को यहां Select करेंगे और इसमें डाल देंगे तो यह Color इसमें आ जाएगा Pick Tool है Pick Tool के द्वारा आप यहां पर Color Choose भी कर सकते हैं कोई Image हो कोई Drawing बना हो तो उसे आप ले सकते हैं इसमान चली यहां पर हम Pick Tool यूज़ करते हैं और इस Color को फिर से हम लेना चाहते हैं यूज़ करना चाहते हैं यहां पर हम Click करेंगे तो यह यहां पर Color आ जाएगा First में और यहां पर हम दूसरी Shepsh में डाल सकते हैं इस तरह से आप Ctrl Z करके Under कर सकते हैं यहां से भी Under और इड़ो आप कर सकते हैं उसके बाद है आपका यहां पर Magnifier किस से आप Zoom कर सकते हैं लेंस के तरह यूज कर सकते हैं कि कहाँ पर मेरा लकीर में कुछ छुटा हुआ है या नहीं है इसे आप जूम कर सकते हैं लेट बटन दबा कर जूम आउट कर सकते हैं उसके बाद हैं यहाँ पर आपका टेक्स्ट कोई भी टेक्स्ट आप यहाँ पर लिखना चाहते हैं तो आप यहाँ टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और जहाँ लिखना आपकर करसर को क्लिक करेंगे अब देखिए ये नीचे आ गया थोड़ा सा हम क्या करेंगे ये dot जो बना हुआ इसे घीच देंगे ठीक है अपना size यहां से हम कर सकते हैं font का size font का changing यहां से हम कर सकते हैं जो font लेना है जो style में font का size यहां से बड़ा घटा सकते हैं ball italic underline कर सकते हैं यह सब आप यहां कर चुके हैं उसके बाद आप यहां पर इसे इधर उदर खिसका सकते हैं जैसे यहां पर देखेंगे arrow चारो तरफ बना हुआ इसे कहीं भी ड्राइक करके आप ले जा सकते हैं उसके बाद है यहां पर आपका ओप क्यों और ट्रांसपरेंट आप यहां पर ओप क्यों करेंगे तो पीछे का जो background है वो नहीं दिखेगा पीछे का जो shapes हो गए रहा है वो आपको नहीं दिखेगा transparent करेंगे तो यह आपका transparent पूरा दिखेगा शिर्फ आपको text से ही नजर आएगा बीछे का background नहीं नजर आएगा तो यहां से इसे आप choose कर सकते हैं आप कभी भी इसका color change कर सकते हैं जब तक इसमें dot बना हुआ है आप बाहर किलिक कर देंगे तो फिर से आप इसका color change नहीं क यहां से हम use कर सकते हैं एक एक करके यहां पर आप रखेंगे तो यहां पर सभी का नाम भी है यहां पर देखेंगे marker क्रेयोन और यहां पर देखेंगे वाइल बरश ठीक है वाटर कलर बरश सभी का नाम है यहां से आप ले सकते हैं कलर कर सकते हैं इस तरह सी यूज़ कर सकते हैं चलिए आगे बढ़ते हैं यहां से कोई भी शेप्ष आपको यूज़ करना है तो शेप्ष को लेंगे और यहां स यहां पर देखिए यह सीधी लकीर है शेप्ष का और इसे हम टेरहा मेरा कर सकते हैं जैसे कि कोई भी हमको पेड़ बनाना है तो इसका शेप्ष को टेरहा वगेरा करके एक पोधे की लकीर की तरह बना सकते हैं और यहां पर हम इस सब का यूज कर सकते हैं पैंसिल का यूज कर सकते हैं जिस तरह से आपको बनाना है उस तरह से आप यहां इस तरह से यूज कर सकते हैं और फिल कर अगरा लेके यहां से आप कलर अगरा कर सकते हैं इस तरह से आपका कलर का यूस आप यहां से कर सकते हैं चलिए आगे टूल्स के बारे में बात करते हैं कोई भी आप शेप्ष लेते हैं या ड्रोइंग करते हैं तो आपके सामने इस तरह से डॉट बना हुआ है उसके बाद यहां पर साइज और आउटलाइन फिल यह सब हाइ आउटलाइन तो आउटलाइन हट जाएगा solid color तो solid color आ जाएगा ठीक है crayon तो यहाँ पर हल्का सा यह आएगा marker यहाँ से आप सब लेके oil ठीक है natural pencil ठीक है water color यह सब यहाँ से रख सकते हैं कैसे आपको रखना है आउटलाइन को यहाँ से चूज कर सकते हैं उसके बाद हो गया fill color solid color पीछे का कोई भी color नहीं दिखेगा ठीक है crayon हलका सा marker oil natural pencil watercolor यह सब आप ले सकते हैं यहाँ से इस तरह से आपको समझ मैं आएगा उसके बाद है size इसका size आप जो border है उसका size बड़ा चोटा करना चाहते हैं यहां से कर सकते हैं उसके बाद है color आपको बता ही दिए कोई भी color आप ले सकते हैं यहाँ पर edit color add to custom color पर click करेंगे यहाँ आजाएगा और ok कर देंगे तो यहाँ पर आपका color एड हो जाएगा अब यहाँ से color बना सकते हैं चलिए आगे view tab की तरफ बढ़ते हैं यहाँ से zoom out, zoom in कर सकते हैं 100% fit कर सकते हैं यह सब आप notpid, wordpid में सीख चुके हैं तो यहाँ से आप zoom in, zoom out कर सकते हैं ठीक है show or hide यहाँ रूलर को show कर सकते हैं कर सकते हैं, guideline को लगा सकते हैं, फटा सकते हैं, चड में आपको यहां पर देखाता है Zoom, Zoom आउट करना, और यहां पर आपका करसर का, कश है data का information दिखाता है। full screen से आप पूरी screen पर इसे देख सकते हैं. chef institute करना है फोपर समिने पर सकते हैं, चली, आपको बताये थे कैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे और यह बोला है सबस पहले आपको इसको सेव करना होगा तो हम इसे क्या करेंगे सेव कर लेंगे तो यहाँ पर हम क्या करते हैं इस पर सेव पर क्लिक करते हैं और यहाँ पर हम इसे किसी भी नाम से सेव कर लेते हैं हम किसी भी नाम से यहाँ पर सेव कर लेती हैं सेव करने के बाद फिर हम जाते हैं यहाँ पर और सीट और बेकगराउंड पर किलिक करेंगे तो यह होगा आपका बेकगराउंड पर यह सीट हो जाएगा तो इस तरह से आप बेक गरोंड पर ड्रोइंग करके भी सीट कर सकते हैं आप इस पर अच्छा साथा पैंटिंग कर सकते हैं कुछ पैंट्स हम बना के दिखाते हैं आपको जैसे कि हम एक फलैग बनाना चाहते हैं अपना इंडिया का जंडा तो इस तरह से हम एक शेप्ष को लेकर ड्रैग कर लेते हैं इसे साइज हमको छोटा करना है यहां साइज से छोटा कर देते हैं और यहां पर यह लेते हैं यहां से कर्व शेप्ष और यहां से हम इसे ड्रैग करते हैं अब इसे सिधा लकिर करना है shift बटन दबाकर घीचेंगे और उपर की साइड करसर को रखेंगे और left बटन दबाकर पर उठा देंगे और फिर नीचे की तरफ रखेंगे left wažon दबाकर नीचे की तरफ जितना पर आपको round करना है उतना पर अपको घिसकाएंगे और इसे छोड़ देंगे उसके बाद को किलिक कर लेना है और select यहाँ पर select लेना है आप यहां देख रहा है यहाँ से select option का use कर सकते हैं यहां पर हम select लिए, आपको यह देख लेना है कि यह जो हम घीच रहे हैं select, यह लकीर इससे बीच में ना कटे, तो यहां से हम पहले देख लेंगे कि यह cut रहा है कि नहीं रहा है, यहां पर हम ले लेंगे, और यह पूरे box के अंदर आना चाहिए, इससे हम select कर लिए, उसके ब जबाद हम इसे पेस्ट कर सकते हैं यहां से पेश्ट आएगा और यहां पे hadry करके ला सकते लिए यहां पीजे का दुव है और किया करेंगे आपünde अफहां सब्सक्राइं यहां होंगे स्लेक्ट पर जाएंगे आरे यहां पर हम इस तरह से लगाते जाएंगे, यहां से हम पिष्ट करते जाएंगे, और यहां पर हम इसे लगाते जाएंगे, इस तरह से, ठीक है, उसके बाद फिर हम कर शेप्स लेते हैं, और यहां से यहां इसको मिलाते हैं, और यहां पर इसे ड्रैक कर देते हैं, साइट छोटा कर लेते हैं फिर यहां से यहां लेते हैं देखिए यह करने के बाद आप फिर से शर्फ किसी और पर क्लिक करेंगे फिर कर लेंगे तब ही नहीं तो यह इधर से दर किसक जाएगा फिर यहां लेना है फिर दूसरे शर्फ पर क्लिक करके फिर से लेना है और यहां से इस तरह से हम कर सकते हैं अगर घिसकाना है उपर चो तो आप अपने एरो की से कीबूर्ड से घिसका सकते हैं वीच में चक्र देना है तो आप यह लेंगे सरकल और इसे यहां पर ड्रैग करेंगे और इसे ड्रैग करने पर इस तरह से छोड देंगे फिर यहां पर यह लाइन लेंगे और लाइन से यहां पर अपने अनुसार डाल सकते हैं अगर इस तरह से आता है बाहर ले जाएंगे फिर से यहाँ पर आप लाइन गीचेंगे फिर से यहाँ पर इस तरह से लाइन गीचेंगे फिर से यहाँ पर इस तरह से लाइन गीचेंगे यहाँ पर रसी हो गयरा का देना है तो कर्व लेंगे और कर्व लाइन से यहाँ पर ट और यहां पर color डाल देंगे इस तरह से नीचे भी डालना है तो इस तरह से आप color ले सकते हैं और यहां पर डाल देंगे इस लकीर में डालना है तो हम कोई भी color यहां से लेकर लकीर में भी डाल सकते हैं इस तरह से तो यह आपका basic याहा हैं यहां से सब्सक्राइब मुए इर्दर कर सकते हैं और इतर गिसका सकते हैं, बेक्गरॉंड आपका वाइड रहाना चाहिए तो हम background color यहां से change कर देते हैं तो यहां से इस तरह से यह देखिए किस तरह से background color आ रहा है तो इस तरह से हम तो इस तरह से हम drawing कर सकते हैं आप अच्छा सा अच्छा drawing इस पर कर सकते हैं चलिए उसके बाद हम यहां पर आपको image group के बारे में बताते हैं जंडा को select कर लेते हैं और उसके बाद हमको अगर crop करना है तो यहां पर हम crop कर सकते हैं इस तरह से crop कर सकते हैं इसका size बड़ा छोटा करना है तो भी कर सकते हैं इसाइस से, मानचे लिए पना दूर हम select करते हैं, और resize पर click करते हैं, pixel और percentage में आप size छोटा बड़ा कर सकते हैं, यहां से हम इसे size छोटा कर देते, इस तरह से यह छोटा बड़ा हो जाएगा, टिक है, उसके बाद आप यहां पे rotate भी कर सकते हैं, को यह पिक्टर को या आप सेलेक्ट करेंगे तो आप यहां सेलेक्ट करके रोटेट कर सकते हैं इस तरह से उसके बाद यहां पर सेलेक्ट में आप फ्री फरॉम सेलेक्शन से जितना दूर सेलेक्ट करना चाहते हैं उतना ही दूर आप इस तरह सेलेक्ट कर सकते हैं इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हैं तेकि यहां पर बेक्गरॉंड आपका वाइट कलर होना चाहिए यहां पर मेरा दूसरा कलर है इसलिए बेक्गरॉंड में दूसरा कलर है इसे हम वाइट रखेंगे बेक्गरॉंड कलर वाइट रखेंगे अब यहां पर अगर हम सेलेक्ट करके हटाते हैं तो मेरा डग्राउन कलर वाइड ही आएगा उस तरह से आप इसका यूज कर सकते हैं सेलेक्ट अल मतलब पूरा पीज सेलेक्ट हो जाएगा आप इसका सकते हैं इसके बाद ट्रास्परेंट सेलेक्शन आपको बोले जिसे कि हम यहां पर कुछ लिखना चाहते हैं या कोई शेफ्ष हम यहां पर डालना चाहते हैं इसके पीछे आपका देखेंगे तो यह आप यहां से इस तरह से ड्रोइंग कर सकते हैं इमेज ग्रूब में आप अपने अनुसार इमेज को रिसाइज कर सकते हैं सेलेक्ट पर आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं क्रॉप करना है क्रॉप कर सकते हैं इस तरह से आप ऑनलाइन फोटो गयरा करते हैं आप ओन-lain फोटो अप्लोड घर करते हैं यहं से इसका फी सबस्यक्त कर सकत हैं कि जैसे कि ऐसी फोटो हमें लेहां लेते हैं कोई ही यहां बानने कुई स Mean ओर और ने पे पर स्कली में और यहां पर सेंटेज या पिकसल कितना रखना है कि यहां पर पिक्सल कर लेंगे पिक्सल जतना हाइट और विर्थ रखना है यहां से हम रख सकते हैं पर्टिकल और होरीजन्टल कर सकते हैं तो परसेंटेंटेज लगते हैं हमें 50 कर लेते हैं और यहां भी हम दोनों में 50 कर लेते हैं तो इसी साइज में इमेज आपका यहां से आ जाएगा इस तरह से आप इमेज का साइज भी कर सकते हैं ओके तो यह छोटी सी जानकारी रही pen drawing के बारे में आप आगे की प्रोग्राम देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हम कोई भी वीडियो बनाएं और अपने चैनल पर अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिल सकते हैं